मौसम के बदलाव के साथ ही लोगों के किचिन का बजट भी तेजी से बदल रहा है। देश भर में बार जैसी स्थिती और असमे बारिश के चलते फसलों को भारी नुकसान हुआ है जिससे सबजियों के दाम आस्मान छूरें हैं। खासकर टमाटरों की कीमत में अब प्रत्यशित उच्छाल देखा जा रहा है जिससे घरों का बजट भूरी तरे प्रभावित हो गया है। खाल की मुख्य वज़े हैं कई राज्यों में बारिश और गर्मी के कारण टमाटर की फसलों को हुए नुकसान और टमाटर की बुआई में कमी देखा है। लोग अपने किचिन के बजट को लेकर परिशान है। टमाटर के साथ साथ अन्य सबजियों की कीमतों में भी ब्रद्धी हुई है। प्याज, आलू, हरी सबजिया सबके दाम बड़े हुए हैं। इसका सीधा असर आम आदमी के किचिन के बजट पर पढ़ रहा है। लोग मजबूरी में कम मात्रा में सबजियां खरीद रहे हैं और इससे उनके खाने की गुणवत्ता पर भी असर पढ़ रहा है। टमाटरों की बढ़ती कीमत पर उब्भोकताओं की नराज की साख छलगती है। एक उब्भोकता ने बताया कि पहले जहां वे हर हफते 5 किलो टमाटर खरीदते थे, अब मुश्किल से 2 किलो ही खरीद पा रहे हैं। टमाटर के दाम बढ़ने से न केवल सलाद और सबजियों में इसका उपयोग कम हो गया है, बलकि कई लोग इसका इस्तिमाल पूरी तरह बंद करने पर विचार कर रहे हैं। लोकल 18 के लिए बकसर से संजे कुमार की रिपोर्ट